कि आप एक सामान्य परिवार से आ रहे हैं और इतनी बड़ी लड़ाई छेड़ दी आपने मुझे लगता है कि मैं इसलिए छेड़ पाया हूं क्योंकि मैं सामान्य परिवार से आता हूं कि मैं भी अगर बड़े घराने से आया होता कि मैं भी ओं बड़े बड़े लिट लेकर आया होता तो मुझे दर रहता कि कल मेरी किताब खुल जाएगी तो क्या होगा है हुख हुख है हम कि हमें तो वह टरी नहीं थाutet खुली किताब जैसी जिन्दिकी रही है तेरा 14 साल आपके बीच में काम किया है विरोधियों ने भी कभी उंगली नहीं उठाई वही तांकत थी जिसके कारण दर्ण नहीं लगा कभी क्या होगा अरे जो होगा तो होगा यार होता क्या दूसरा मैं ये विश्वात से मानता हूँ ये मेरा कन्विक्शन है हमारे देश की समस्याओं की जड़ में ये प्रश्टाचार दिमक की तरह गुज गया है सारी व्यवस्ता को तभा कर दिया है कहीं से तो शुरू करना जीए कि नहीं करना जीए बताईए मैं भी ये कैसे रहे है इतना फैल गया है कौन कर सकता है छोड़ो यार सारी जरकारे आई चली गई कम से कम हम नहीं करेगी ये कए कहा कर के मैं भी छोड़ सकता हूँ था लेकिन मेरी आत्मा कह रही थी कहीं से तो शुरू करो और मैंने उपर से शुरू किया और ये उपर ठीक हो जाएगा ना तो नीचे तो फिर आप समझ लीजे भमा भाम होने वाला और इसलिए और आपने देखा जिस चार-चार पिड़ी उनको नाम लेते ही देश काम पता था उनकी तांकत ऐसी थी देश को अठारा महने तक जेल खाना बना दिया था ये ताकत दियों की कभी किसे ने सोचा नहीं होगा कि चार-चार पिड़ी भारत पर राज करने वालों को एक चाह वाला चुनोती दे रहा है और आपको पता है ना बिजमानत पर है कभी किसे ने सोचा होगा और और भी उनके सारे सागरी दरबारी लोग है वो भी कोट के चक्कर काट रहे हैं और मुझे विश्वास है सबासो करो देश्वासो क्या सिर्वाद है ये कोट के चक्कर जितने लगाने लगा ले एक दिन को तो उनको जाना ही पड़ेगा देश का जिनोंने लूटा है उन्होंने लोटाना ही पड़ेगा आप मुझे बताईए पहले भी इस देश से बेमारी करके रूपिय मार करके देश छुड़के लोग भागे हैं के नहीं भागे हैं सेकड़ों की तादाद में भागे हैं लेकिन उसके बाद क्या हुआ क्या करे वो भाग गया हुआ हमने कानून बनाएं जो भागा है उसके पाई पाई जब्त करेंगे दुनिया में कहीं पर भी होगी तो भी जब्त करेंगे और इसके कारण ये भागे हुए भी रास्ता खोज रहें लड़ाई ऐसे ही लड़ी जाती हैं अगर सबासो करोड देश वासों का उजवल भविश देश के नवजमानों का उजवल भविश यही दिल में भरा पड़ा है तो ये निर्णेक भी आपने आप होने लग जाते है जहां तक आगे हमें चुनाओं का सवाल है आपको क्या लगता है आपको क्या लगता है इस्वर देखिए जनता जनारदान इस्वर का रूप होती है और ये किसी के पढ़े लिकर के आए हुए लोग नहीं है किसी के पढ़े पढ़ाए लोग नहीं है अपने आप आवाद दे रहे हैं क्या होगा हमारे सामने चुनोती और है एक दल के रुप में एक उमीद्वार के रुप में कॉंग्रेस हार जाए इतने से काम बनने वाला नहीं है कॉंग्रेस मुक्त भारत का मतलब है पिछले सतर साल में कॉंग्रेस ने जो गलत चीजे देश की राज़ितिक जीवन में सामाजीक जीवन में पारिवारी जीवन में गुषेड दियें देश को उससे मुक्ति दिलानी है परिवारवाद जातिवाद महुषवाद ब्रसाचार मेरा तेरा ये जो बिमार्या गुष गई है देश को उससे भार निकानना ही पड़ेगा अगर इसलिए हम मंत्र ले करके चले हैं सबका साथ सबका विकास और कोई जी अगला प्रश्र बहुत हजारों लोग पूछना चाहते हैं